लेकिन आपको बता दें इस बीच कीव ही नहीं, खारकीव भी नहीं, खुरासान में भी रूसी सैन्य काफिले पर अटैक हुआ है। यूक्रेन के पलटवार में वहां पर जो गाड़ियां जा रही थी, जो कॉन्वॉय है, वो डिस्ट्रॉय हो गया है। और ये बड़ी बात है कि ये वो इलाका पड़ता है, साउथ का इलाका है। आप देखिए कि साउथ की ओर से, यानी कि क्रीमिया के बहुत ही करीब ये इलाका है, खारकोन, खारसोन जो इलाका है। और खिरासान के इलाके से जब यहां से आप सप्लाई देखिए कि सप्लाई लाइन जा रही है, एक नहीं दो नहीं, यहां पर काफिला नजर आ रहा होगा।
है। बासठ बिलियन डॉलर इस्तेमाल करता है डिफेंस खर्चे में रूस, और ये और ये छह बिलियन डॉलर। और मगर मैं ये कहता हूं कि इनके पास, यूक्रेन के पास तीन हजार टैंक्स थे, कम से कम सात हजार आरटीपीसी थे, उनके पास अटैक हेप्टर थे, एयर पावर थी, वो लड़े नहीं। अगर वो लड़ते तो मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी रूस की फौज कीव तक पहुंचती। कहां हुई है टैंकों की बैठक?
लेकिन जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं सर, शिवाज से जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं उसमें तो ये साफ नजर आ रहा है कि कितना बड़ा डैमेज किया गया एक बड़े काफिले को खुरासान के इलाके में, और उसमें हो सकता है कि पिन पॉइंटेड मिसाइल का इस्तेमाल किया गया है।
अमित, एक और खबर आ रही है, कीव में फिर सायरन बजा है, खतरे का सायरन राजधानी कीव में सुनाई दिया है। रह रहकर कीव में धमाके हो रहे हैं, यानी इस पूरे संघर्ष का केंद्र बिंदु कीव बनकर उभरा है और कीव पर कब्जे की कोशिश है, जिसकी कोशिश लगातार रूस कर तो रहा है, लेकिन अभी वो कामयाबी नहीं मिली है। जिस कामयाबी की बात मेजर जनरल सिवाच कर रहे थे कि कीव का गिरना जरूरी है, सवाल यह है कि वक्त कितना।
लेकिन जब खारकीव जैसे इलाके नहीं गिर रहे हैं तो इसमें कीव को तो मुझे लगता है और वक्त लग जाएगा। मनीष, आप कुछ कह रहे हैं?
देखिए, ये इग्नोर नहीं करना चाहिए खेरसोन में इस समय सबसे ज्यादा मुश्किल हालात इस समय जूझना पड़ रहा है तो रशियन आर्मी को वहीं पर, क्योंकि कॉलम्स एक दो नहीं बल्कि तीन चार की संख्या में पिछले 24 घंटे में वहां पर सबसे ज्यादा तबाही मची है रशियन आर्मी में, जहां पर चाहे ब्रिजेस हो, long ranges bridges, short span bridges, उसके अलावा artillery guns, B M twenty one Grad, उनके मैकेनाइज्ड कॉलम्स, आईसीवीज, उन सभी को ध्वस्त करते हुए खेरसोन इलाके में सबसे ज्यादा यूक्रेनियन फोर्स ने पूरी तरीके से तबाही मचाई है। वहीं दूसरी तरफ कीव का इलाका जहां चारों तरफ घिराव कर रखा था, और ये जो आप देख रहे हैं कि लॉन्ग और शॉर्ट रेंज जो ब्रिजेस हैं वो दरअसल उन्हीं एरियाज को ब्रिजिंग करने के लिए, क्योंकि जो आसपास के जो रिवर्स हैं, रिवराइन एरियाज हैं, उनको ढकने के लिए ताकि मूवमेंट हो सके।
बिल्कुल।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।